नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। साल 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को महज कुछ महीने ही शेष है। ऐसे में तमाम पॉलिटिकल पार्टीज अपने अपने स्तर पर तैयारियों में जुट चुकी है। तमाम राजनीतिक दल दलों ने अपना कमर कस लिया है। ऐसे में कई सांसद, कई नेता अपने पुराने अपने पुराने दल को छोड़कर नए दल में शामिल हो रहे हैं, नए लोगों का दामन थाम रहे हैं। बता दें कि बीते दिनों चिराग पासवान ने अपने चाचा Pashupati Paras को बड़ा झटका दे दिया और ये झटका दिया गया है सांसद वीणा देवी के माध्यम से। वीणा देवी ने Pashupati Paras का दामन छोड़ चिराग पासवान का दामन थाम लिया। दरअसल बीते दिनों लोक जनशक्ति पार्टी का जो है स्थापना दिवस था, जिसमें हाजीपुर पहुंचे थे Pashupati Paras, तो वहीं दूसरी तरफ चिराग पासवान ने अपना दम पटना में दिखाया। बापू सभागार में एक कार्यक्रम ऑर्गेनाइज करवाया गया और इस कार्यक्रम में सांसद वीणा देवी भी मौजूद थी। तो देखिए 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले और कितने बड़े झटके किस किस को लगने वाले हैं, ये तो भविष्य में ही पता चलेगा। 2024 में लोकसभा का चुनाव होना है, लेकिन ऐसा लग रहा है कि इससे पहले ही Pashupati Paras गुट को चिराग पासवान ने बड़ा झटका दे दिया है। ramvilas paswan द्वारा स्थापित लोक जनशक्ति पार्टी के स्थापना दिवस पर मंगलवार यानी 28 नवंबर को सांसद वीणा देवी पटना के बापू सभागार पहुंची थी। चिराग के कार्यक्रम में सांसद वीणा देवी के आने से अटकलों का बाजार गर्म हो गया है कि क्या उन्होंने चिराग का दामन थाम लिया है। कार्यक्रम में पहुंची सांसद वीणा देवी ने मीडिया के सवालों के जवाब में कहा कि पार्टी का 24वां स्थापना दिवस है, रामविलास ने इसे स्थापित किया था। चिराग के कार्यक्रम में आने को लेकर कहा कि घर में अगर कुछ हुआ है तो घर की लड़ाई बाहर नहीं जानी चाहिए। हम दूसरी पार्टी में चले जाते तब होता कि दूसरी पार्टी में मैं चली गई हूँ, मैं तो लोजपा में ही हूँ। चिराग पासवान ने से आस्था रखती हूँ। बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट का विजन लेकर चिराग पासवान चल रहे हैं। आने वाले दिन में वो मुख्यमंत्री भी बनेंगे। Pashupati Paras भी आदरणीय हैं, हमारे नेता हैं। कार्यक्रम में पहुंची सांसद वीणा देवी को लेकर किए गए सवाल पर चिराग पासवान कहते हैं कि जो भी हमारे नेता के यानी मेरे पिता श्री ramvilas paswan के सिद्धांतों और विचारों में विश्वास रखता है, वापस आना चाहता है तो उनका हम लोग स्वागत करते हैं। ऐसे में सवाल उनसे बनता है जिन्होंने होर्डिंग लगा रखा है और दावे कर रहे हैं। बता दें कि इस पूरे मामले में अब Pashupati Paras गुट के प्रवक्ता श्रवण अग्रवाल ने जो है एक निजी मीडिया चैनल को इंटरव्यू देते हुए कहा कि अब वीणा देवी चिराग पासवान के कार्यक्रम में चली गई हैं तो इसका मतलब तो ये नहीं कि पार्टी से चली गई हैं। उन्होंने इस्तीफा दिया है या नहीं इसके बारे में तो पता नहीं है। pashupati paras की ओर से अभी बयान नहीं आया है, पूछे जाने पर वो भी इसका बयान दे देंगे। तो देखिए 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले बिहार की राजनीति गर्माती हुई दिख रही है। जहां एक तरफ चिराग पासवान बापू सभागार में आ, अपने पार्टी की स्थापना स्थापना दिवस मनाते हैं, जिसमें वीणा देवी भी जो है मंच पर मौजूद दिखती हैं, जिसके बाद सवाल ये पूछा जाता है, कयासों का बाजार गर्म हो जाता है कि क्या pashupati paras गुट को छोड़कर वीणा देवी अब चिराग पासवान में शामिल हो जाएंगे। क्या चिराग पासवान अपने चाचा यानी जो है pashupati paras को 2024 से पहले बड़ा झटका देने वाले हैं। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। आप देखते रहिए news4nation।